चैप्टर क्या चल रहा है बेटा हमारे पास? चैप्टर हमारे पास चल रहा है भाई विनिमय विपत्र, और मैं उसकी सेकंड क्लास ले रहा हूं और मैं आपको आज बताऊंगा विनिमय विपत्र यानी कि BILL OF EXCHANGE में किस तरह से JOURNAL ENTRY बनाई जाती है, क्योंकि पेपर में इस चैप्टर से एक प्रश्न आएगा और 100% आएगा। आपको यकीन ना हो तो आप पुरानी पेपर्स को उठाकर देख सकते हो, विनिमय विपत्र से एक क्वेश्चन आया हुआ है। अब मैं बेटा एक क्वेश्चन लिख रहा हूं, मैं बताऊंगा बेटा कैसे इस चैप्टर के अंदर JOURNAL ENTRY बनाई जाती है, विनिमय विपत्र में कैसे बनेगी JOURNAL ENTRY। बहुत ध्यान से बेटा चीजों को समझना। होता क्या है इस चैप्टर में, मैंने आपको कल बताया था कि मान लो एक ए नाम का पर्सन है, एक ए नाम का पर्सन है, ए नाम का व्यक्ति है, उसने क्या किया, बी नाम के व्यक्ति को एक सामान बेचा। ए नाम के व्यक्ति ने बी नाम के व्यक्ति को सामान बेचा। जैसे ही ए ने बी को सामान बेचा तो क्या होगा, मैंने कल बताया था कि जब सामान बेचा जाता है उसी सामान के साथ में, जिन्होंने कल की क्लास नहीं ली वो बिल्कुल भी मत घबराना, जिन्होंने कल की क्लास नहीं ली है उन्हें बिल्कुल भी नहीं घबराना है। ये मानकर चलो आज ये चैप्टर स्टार्ट होता है, मैं ऐसे ही करा रहा हूं। ए ने बी को सामान बेचा, जब ए बी को सामान बेचेगा तो ए साथ में एक कागज भी भेजेगा और उस कागज पर क्या लिखेगा कि बी तुम मुझे पैसा दोगे। ए ने बी को पचास हजार रुपए का सामान बेचा। बहुत ध्यान से समझना, अगर आपने आज की क्लास की JOURNAL ENTRY समझ ली तो आपको विनिमय विपत्र में कभी भी गलती नहीं होगी। ए ने बी को पचास हजार रुपए का सामान बेचा और साथ में एक लेटर भी दिया, एक कागज भी दिया जिस पर क्या लिख कर दिया कि बी तुम मुझे पैसा दोगे तीन महीने के बाद। बी उस लेटर पर साइन करता है, बट पेपर में क्वेश्चन में ये नहीं लिखा होगा साइन करता है, क्या लिखा होगा, बी ने उस पत्र को स्वीकार किया। स्वीकार करने के बाद बी ने उस पर साइन किए और उस पत्र को किसके पास भिजवा दिया, ए के पास भिजवा दिया। ये प्रश्न में लिखा हुआ है। क्या लिखा बेटा प्रश्न में? प्रश्न में लिखा है कि ए ने बी को पचास हजार रुपए का सामान बेचा। ए ने बी को पचास हजार का सामान बेचा, साथ में एक विनिमय विपत्र भेजा, ठीक है भाई। और बी ने क्या किया, उस विनिमय विपत्र को स्वीकार किया, उस पर साइन किए कि हां मैं तुम्हें पैसा दूंगा, और ये विपत्र किसे लौटा दिया, ए को लौटा दिया। कितने महीने का बिल था बेटा ये, थ्री मंथ का। मैं अभी सिर्फ क्वेश्चन समझा रहा हूं, आंसर नहीं समझा रहा हूं, अभी सिर्फ क्वेश्चन ही समझा रहा हूं। जहां आप क्वेश्चन समझ गए आंसर तो ऑटोमेटिकली आ जाता है ना। जब आपने देखा भी होगा दवाई तो डॉक्टर तब देता है जब वो पता लगा ले कि भैया बीमारी क्या है। अभी हम बीमारी का पता लगा रहे हैं, ये क्वेश्चन हमारी बीमारी होती है, फिर हम बीमारी की क्या देंगे, दवा देंगे। तो अभी तो बीमारी समझा रहा हूं बेटा, क्या बीमारी है, ए ने बी को पचास हजार का सामान बेचा, ए ने बी को पचास हजार का सामान बेचा, साथ में एक विनिमय विपत्र दिया, बी ने उसे स्वीकार किया और ए को विनिमय विपत्र लौटा दिया। और विनिमय विपत्र पर क्या लिखा था कि मैं आपको तीन महीने बाद पैसा दूंगा। विनिमय विपत्र पर क्या लिखा था कि मैं आपको तीन महीने बाद पैसा दूंगा। अब पेपर में लिखा होगा कि तीन महीने बाद ए उस विपत्र को बी को देता है और बी इसके बदले क्या दे देता है, भुगतान कर देता है। बी इसके बदले क्या कर देता है भाई, भुगतान कर देता है। ए तथा बी दोनों की पुस्तकों में रोज नामचा या ए तथा बी दोनों की पुस्तकों में JOURNAL ENTRY बनाओ। तो ए की पुस्तक में भी हमें JOURNAL ENTRY बनानी है जिसने सामान बेचा था, और जो बी है उसकी पुस्तकों में भी JOURNAL ENTRY बनानी है जिसने सामान खरीदा था। ध्यान से समझना, बहुत प्यार से समझना, सब कुछ समझ में आएगा। प्रश्न समझ लो, आंसर तो मैं आपको समझा ही दूंगा। Hello sir, I am Manish Kumar from Muzaffarnagar. Okay Manish Babu, okay भाई, ठीक है। तो प्रश्न समझ गए कि नहीं समझ गए? यस बोलो बेटा, प्रश्न समझ गए। ए ने बी को सामान बेचा पचास हजार रुपए का, साथ में एक लेटर भेजा, फिर बी ने क्या किया, उस विनिमय विपत्र को स्वीकार किया और ए के पास भेज दिया। अब ए ने क्या किया, तीन महीने तक उस बिल को रखा और तीन महीने बाद बिल को किसके पास ले गया भैया, वो बी के पास। और बी से क्या बोला कि भैया ये लो अपना पेपर और मुझे मेरे पचास हजार रुपए दे दो। अब आपको इसकी क्या करनी है, JOURNAL ENTRY। तो कैसे इसकी JOURNAL ENTRY की जाएंगी, ध्यान से समझ लेना कैसे इसकी JOURNAL ENTRY की जाएंगी। हमें यहां पर क्या करना है बेटा, हमें यहां पर दो लोगों की पुस्तकें बनानी है। एक आप लिखोगे ए की पुस्तकों में, एक JOURNAL ENTRY आप किसमें बनाओगे बेटा, ए की पुस्तकों में, यानी कि इंग्लिश में अगर लिखो ज्यादा बेटर है, थोड़ा अच्छा भी लगेगा, इंप्रेशन भी अच्छा पड़ेगा। जब आप कॉपी में लिखकर आते हो ना बेटा बोर्ड के, वहां पर अगर इंग्लिश में हमें लिखा हुआ वाला मिलता है जब हम कॉपी चेक करते हैं तो हमें लगता है बच्चा बड़ा होशियार है। तो आप मेरे हिसाब से एक ही पुस्तकों में लिखने की बजाय क्या शब्द लिखना, in the book of, in the book of A, A की बुक में जो हमें JOURNAL ENTRY बनानी है। साथ में हमें क्या बनानी है बेटा, इन द बुक ऑफ, अब आप कहोगे सर हिंदी में बताओ, अरे बेवकूफ in the book of B इतना नहीं लिख पाओगे इंग्लिश में, इतना नहीं लिख पाओगे भाई, हिंदी में लिख लो, बी की पुस्तकों में मैंने लिख दिया, बट फिर भी कोशिश करना आप इसे थोड़ा सा किसमें लिखो बेटा, ठीक है। एक आपको JOURNAL ENTRY बनानी बेटा किसकी बुकों में, ए की बुकों में, एक आपको किसकी बुक में बनानी बेटा JOURNAL ENTRY, बी की बुकों में। सॉरी बेटा थोड़ा सा ऊपर कर देता हूं मैं, बी की, अरे बी की पुस्तकों में, अब ध्यान से समझना बेटा, बहुत जरूरी चीज यहां से प्राप्त हो स्टार्ट होती है। अब बेटा आपको निगाहें नहीं हटानी, in the book of A और in the book of B. तो ए की बुक में क्या JOURNAL ENTRY बनेगी पहले बात कर लेते हैं। सबसे पहले ए ने सामान बेचा, मैं बेटा यहां पर लिखता भी चल रहा हूं। सबसे पहले क्या हुआ, ए ने, समझाने के हिसाब से बता रहा हूं बेटा मैं, ए ने सामान बेचा, ए ने सामान बेचा। बेचने की JOURNAL ENTRY कैसे बनती है बेटा, मैं एक बार थोड़ा सा फॉर्मेट बना देता हूं JOURNAL ENTRY का। वैसे सबको आता है लेकिन फिर भी सबको पता है बेटा ये फॉर्मेट होता है JOURNAL ENTRY का। एक डेट का कॉलम, पर्टिकुलर का कॉलम, एलएफ का कॉलम, डेबिट का कॉलम, क्रेडिट का कॉलम। ये हम एक ही पुस्तकों में JOURNAL ENTRY बनाना सीख रहे हैं, एक ही पुस्तकों में JOURNAL ENTRY बनाना सीख रहे हैं, ठीक है भाई। बेटा अभी जो मैं करा रहा हूं, राज चौधरी भाई आप बहुत बीच में परेशान करते हो, चैप्टर पूरा नहीं करा। अरे बेटा जो चैप्टर पूरा करा रहा हूं वो तो कर ले मेरे भाई। सर चैप्टर कैप्टन तो पढ़ा नहीं, सर चाय पर तो पढ़ा ही नहीं, सर पूरा चैप्टर तो पढ़ाते नहीं है, सर यह चैप्टर तो पढ़ा ही नहीं है आपने पूरा। अरे बेटा ये चैप्टर पूरा तो अभी तो पढ़ा रहा हूं, स्टार्ट किया मेरे भाई राज, अभी तो स्टार्ट ही कर रहा हूँ चैप्टर। आज सेकंड क्लास है तो पूरा कैसे पढ़ा दूं मैं सेकंड क्लास में? क्या पहले दिन या पूरा चैप्टर कंप्लीट करा दूंगा? समय लगेगा, सारे चैप्टर पढ़ेंगे बेटा, समय लगेगा, धीरे धीरे समय लगेगा, ठीक है। अगर मैं चार पांच क्लास से ज्यादा लेता हूं फिर आपका थोड़ी चैप्टर कब खत्म होगा, दूसरा स्टार्ट कराओ। चलो खैर, तो हम एक ही पुस्तकों में JOURNAL ENTRY बनाना सीख रहे हैं बेटा। सबसे पहले JOURNAL ENTRY क्या बनेगी, जब ए सामान बेचेगा, ए जब सामान बेचता, मैंने बोला ना ए ने बी को सामान बेचा, ए ने बी को सामान बेचा, जैसे ही ए बी को सामान बेचेगा JOURNAL ENTRY क्या बनेगी बेटा, याद रखना, कॉपी पर लिख लो, कॉपी उठाओ लिखना स्टार्ट करो बेटा। आप लिखोगे बी डेबिट, जब बी को सामान बेचेगा ए, हम किसकी बुक में बना रहे हैं बेटा, in the book of A. A अपनी बुक में क्या JOURNAL ENTRY बनाएगा जब ए सामान बेचेगा, ए लिखेगा B account debit to sales. जब अकाउंट, ये JOURNAL ENTRY बेटा बना लो, मान लो 1 जनवरी को सामान बेचा तो 1 जनवरी को ए अपने यहां पर क्या JOURNAL ENTRY बनाएगा, B account debit, B account debit to sales account. क्या बनाएगा बेटा ये, B account debit to sales account. लेकिन मैं बताया तो बेटा नाम के आगे अकाउंट नहीं लगाते, इसलिए बेटा मैंने सिर्फ क्या लिखा है, B debit to sales account, B debit to sales account. मैंने बी को सामान बेचा, एक ही बुक में पहली JOURNAL ENTRY क्या होगी, बी को सामान बेचा, B account debit to sales, B account debit to sales. Vandana Singh very good बेटा, बहुत बढ़िया बेटा, करेक्ट एंट्री आपकी सारी।
B account debit to sales, पहली JOURNAL ENTRY, बी को सामान बेचा, जितने का भी सामान बेचोगे उतना पैसा डेबिट में, उतना पैसा क्रेडिट में। ये डेबिट वाला अमाउंट है और ये क्रेडिट वाला अमाउंट है, डेबिट का पैसा और क्रेडिट का पैसा बेटा। ए ने बी को सामान बेचा, ए की बुक में पहली JOURNAL ENTRY मेरे साथ साथ बोलो बेटा मन मन में, ए की बुक में पहली JOURNAL ENTRY क्या बनाओगे, B account debit to sales account, B account debit to sales account, B account debit to sales account, B को सामान बेचा, बी को सामान बेचा, पहली JOURNAL ENTRY। सामान बेच दोगे, सामान बेचने के बाद सेम डेट को आपको क्या मिलेगा, एक बिल मिलेगा। पहले बी को सामान बेचा, जब बी को आप सामान बेचोगे तो अब क्या मिलेगा आपको, बिल मिलेगा। अब एक एंट्री बनाएगा, दूसरी कहेगा भैया मुझे बिल मिला, बी आर अकाउंट डेबिट, बिल मिला, किससे बिल मिला भाई से, बी से मिला, तो बी अकाउंट। दूसरी JOURNAL ENTRY जो बनेगी, समय दो, सब समझ में जाओगे। सर 14 से 15 बच्चे जोड़ दूँगा आपके पास लाइव, सर जी थ्योरी क्यों नहीं पढ़ा रहे? अरे मेरे भाई राज, तू जब से बेटा कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ ऐसी ही बातें करता चला जा रहा है। बेटा कल थ्योरी भी पढ़ाएँगे, या पहले जो पढ़ा रहा हूं वो तो समझ ले। अरे राज भाई जो पढ़ा रहा हूं वो तो समझ ले, जो नहीं पढ़ा रहा हूं उसकी बात बाद में कर लेंगे। आधे घंटे पढ़ा रहा हूं बेटा, अगर आधे घंटे में भी तुम यही बात करते रहोगे कि क्या नहीं पढ़ा रहे, तो उस पर छोड़ो, जो पढ़ा रहा हूं उस पर चर्चा करना मेरे भाई। जो पढ़ा रहा हूं वो समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा, वो बात बता बेटा मेरे को पहले। वो तो अब आधे घंटे की क्लास है, तुम मुझसे कहे बेटा कि सर आप पूरा सिलेबस क्यों नहीं करा रहे? भाई एक दिन में पूरा सिलेबस कैसे करा दूँगा? जब आपका फरवरी आ जाएगा तब कहना मुझसे कि फरवरी तक सर आपने हमारा थ्योरी नहीं कराई, फरवरी तक आपने हमारे न्यूमेरिकल क्वेश्चन नहीं कराए, फरवरी तक हम आपने हमारा ये चैप्टर ये टॉपिक हमारा छोड़ दिया। अब पहले दिन ही अगर आकर आप मुझसे कहोगे कि सर हमारी थ्योरी नहीं हुई, हमारा ये क्वेश्चन नहीं हुआ, हमारा ये चैप्टर नहीं हुआ, तो कैसे मुमकिन है भाई, कैसे मुमकिन है? समय तो दो, थोड़ा सा समय तो दे मेरे भाई, या सिर्फ डिस्टर्ब ही करना है? हाँ जी, बीच में देखो रिदम खराब होगा नहीं हुआ बेटा, कुछ बच्चों को लग रहा होगा सर पढ़ा ही नहीं पा रहे, बीच बीच में रिदम खराब हो जा रहा है बेटा, तो वो डाउट वाले कुछ बात है तो बेटा तो लिखो, अदरवाइज बाद में बेटा मैसेज करना मेरे को। बेटा सबकी बुकों में चैप्टर है ये, सबकी बुकों में चैप्टर मैं बताऊँगा कुछ समय बता दूँगा बेटा। स्टडी पॉइंट हमसे कह रहा है कि सर हमारे बुकों में चैप्टर नहीं है, सबकी बुकों में चैप्टर है, लिखा होगा विनिमय विपत्र हुंडी और चेक, ऐसा करके लिखा होगा बेटा, हो सकता है। पहले सामान बेचा, बेचने की JOURNAL ENTRY बेटा कॉपी पर उतारो, जो कॉपी पर नहीं उतार रहे सिर्फ पढ़ देख रहे हैं बेटा, उन्हें कभी समझ में नहीं आएगी। बी टू सेल्स, पहले सामान बेचते हैं, सामान बेचने के बाद क्या हुआ, हमारे पास बिल आएगा, B R account debit to B, B से हमारे पास बिल आया है, बी से हमारे पास बिल आया है। बिल आने के बाद मैंने कल सिखाया था, होती है ड्यू डेट, कल सिखाया था नहीं सिखाया था बेटा, ये क्या होती है भाई ड्यू डेट। ड्यू डेट का मतलब क्या होता है कि जब उस बिल से पैसा मिलेगा, जितने महीने का बिल होगा उस बिल से जब पैसा मिलेगा। जिन्होंने कल क्लास ली थी, जिन्होंने कल क्लास ली थी, वो बच्चे मुझे बताएँगे, अगर बिल एक जनवरी को बिल बेचा गया, एक जनवरी को सामान बेचा, बिल तीन महीने का है, बिल तीन महीने का है तो बताओ जल्दी से इस बिल का पेमेंट कब होगा जिन्होंने कल क्लास ली थी। जिन्होंने नहीं ली वो एक बार कल की क्लास ज़रूर देख लेना। एक जनवरी को सामान बेचा, एक जनवरी को बिल आ गया, बिल की ड्यू डेट थी तीन महीने, तो बताओ इस बिल से पैसे कब मिलेंगे? कौन कौन बच्चा जो इस बिल के पैसे बता सकता है, इस बिल से पैसे कब मिलेंगे? एक जनवरी को बिल सामान बेचा गया, तीन महीने का बिल था, इस बिल से पैसा कब मिलेगा? जल्दी से बताओ बेटा, जल्दी से बताओ। और जब उस बिल से पैसा मिलेगा तो उसकी JOURNAL ENTRY क्या होगी, ये समझ लो। जब पैसा आपको मिल जाएगा ड्यू डेट पर, तीन JOURNAL ENTRY आपको बनानी बेटा। पहले सामान बेचा, फिर उसके बदले बिल आया, और फिर उसके बदले क्या है बेटा, बिल आप वापस दे दोगे और बिल के बदले आपको क्या मिल जाएगा बेटा, बिल आप वापस दे दोगे और बिल के बदले आपको क्या मिल जाएगा, कैश। आप बोलोगे कैश आया, कैश अकाउंट डेबिट, क्या चला गया बेटा आपके पास से, बीआर चला गया, तो टू में बीआर अकाउंट। तो मेरे बच्चों सब बच्चे बिल्कुल करेक्ट हैं। चार अप्रैल, जनवरी में पहले तीन महीने जोड़ेंगे, फरवरी, मार्च, अप्रैल, और तीन दिन अपनी तरफ से जोड़ते हैं बेटा, जिसे हम बोलते हैं ग्रेस पीरियड। क्या बोलते हैं उसे, ग्रेस पीरियड। तो श्लोक बेटा आपकी पहली क्लास है, आपने शायद कल की क्लास ली नहीं है, तो क्या होगी बेटा इसकी, जनवरी में तीन महीने जोड़ने हैं प्लस तीन दिन एक्स्ट्रा जोड़ने हैं, तीन महीने प्लस तीन दिन अपनी तरफ से जोड़े जाते हैं बेटा तीन दिन और, तो चार अप्रैल क्या हो जाएगी बेटा इसकी ड्यू डेट। एक जनवरी में पहले तीन महीने जोड़ेंगे, फरवरी, मार्च, अप्रैल, एक अप्रैल आ गया, उसमें तीन दिन एक्स्ट्रा जोड़ेंगे, चार अप्रैल आ गया। अब चार अप्रैल को आपको पैसा मिल जाएगा, और पैसा मिलने की JOURNAL ENTRY क्या होगी, cash account debit to BR. Cash आ गया और बीआर आपके पास से चला गया। ये तीन JOURNAL ENTRY हुई in the book of A. ए की पुस्तकों में तीन JOURNAL ENTRY करोगे, पहले सामान बेचा, ये सामान को बेचने की एंट्री है, बी टू सेल्स, बी को सामान बेचा, बी डेबिट, बी के पास गया, टू सेल्स, सेल्स गई, बी टू सेल्स। फिर क्या हुआ, बी आर आया, जो कम से आता है वो क्या होता है, डेबिट। दूसरी JOURNAL ENTRY बी आर आया, बिल आया बेटा, है ना। दूसरी एंट्री में क्या होता है, बिल आता है साइन होकर, बिल आया, बिल आने की JOURNAL ENTRY करोगे। तीसरी JOURNAL ENTRY क्या करोगे, जब महीने पूरे हो जाएँगे तो बिल के बदले क्या आ जाएगा, कैश, कैश आने की एंट्री, उसका बेटा क्या है, भुगतान आया, भुगतान आया। तो ये तीन JOURNAL ENTRY होगी in the book of A. ऐसे ही आपको क्या बनानी बेटा, in the book of B. B की पुस्तकों में भी तीन JOURNAL ENTRY बनेगी, बी की पुस्तकों में भी तीन JOURNAL ENTRY बनेगी। कॉलम क्या होता है इसमें, डेट का कॉलम होता है, एक एलएफ का कॉलम होता है, लेजर फोलियो, जो आपको बनाना इसमें लिखना कुछ नहीं है, बस कॉलम बनाकर छोड़ देना है। तो बी की पुस्तकों में तीन JOURNAL ENTRY क्या क्या बनेगी भाई, बी ने बताओ, ए ने तो सामान बेचा था, बी ने क्या किया था बेटा, बी ने एक जनवरी को सामान खरीदा था। पहले बी क्या करेगा, सामान को खरीदेगा, उसके बदले क्या देगा? बिल देगा। और लास्ट में क्या देगा बेटा? बिल के बदले पेमेंट देगा। तो बी भी अपने यहाँ पर तीन JOURNAL ENTRY बनाएगा। पहली JOURNAL ENTRY सामान खरीदने की, खरीदने को क्या बोलते हैं बेटा? परचेज। तो पहली JOURNAL ENTRY बनेगी परचेज अकाउंट डेबिट। क्या बनेगी बेटा? Purchase account debit. बताओ इसने किससे सामान खरीदा? याद रखना एक ही पुस्तकों में कहीं पर भी ए का नाम नहीं आया होगा। ए क्या लिख रहा था बार बार? बी को सामान बेचा, बी से बिल आया। जबकि ए क्या बोलेगा? ए बोलेगा मैंने सामान खरीदा, किससे खरीदा? ए से। Purchase account debit to A, A से सामान खरीदा, पहली JOURNAL ENTRY। ए की पुस्तकों में पहली JOURNAL ENTRY क्या बनेगी? सॉरी, बी की पुस्तकों में पहली JOURNAL ENTRY क्या बनेगी? ए से सामान खरीदा, purchase account debit to A, purchase account debit to A, purchase account debit to A, purchase किया है ए से। फिर से बता रहा हूं, बी अपनी पुस्तकों में कहीं भी अपना नाम नहीं लिखेगा। बी किसका नाम लिखेगा? ए का नाम लिखेगा, मैंने ए से सामान खरीदा। फिर 1 जनवरी को इसने क्या किया बेटा? ए को दे दिया। अभी तो ए से खरीदा था तो ए को क्रेडिट कर दिया, अब ये ए को देगा, क्या देगा? बिल देगा। तो ए क्या हो जाएगा? डेबिट, और इसके पास से क्या जाएगा? बिल जाएगा। और मैंने बताया था कल, जो सामान बेचता है उसके लिए कहलाता है बी आर, बिल रिसीवेबल, और जो सामान खरीदता है उसके लिए बिल का नाम होता है बिल पेबल। क्या नाम होता है उसके लिए बी का? बिल पेबल। वेरी गुड बेटा वंदना, वेरी गुड प्रीति चौहान, और अच्छा सॉरी वंदना सिंह, वेरी गुड बेटा। दूसरी JOURNAL ENTRY क्या की जाएगी इसके अंदर? A account debit to BP. A के पास क्या गया? बिल गया। ए के पास क्या गया? बिल, ए टू बीपी। दूसरी JOURNAL ENTRY A to BP. और तीसरी JOURNAL ENTRY क्या होगी बेटा? ड्यू डेट पर। तीसरी JOURNAL ENTRY हम कब करते हैं भाई? ड्यू डेट पर करते हैं। पर्टिकुलर का भी कॉलम बना होगा बेटा, ये जो कॉलम है ये पर्टिकुलर का ही कॉलम है, मैं लिख देता हूं भाई, बच्चों को परेशानी है, लोग भाई लिख दिया। बेटा अब आप थोड़े बड़े हो गए हो, इतनी बात समझ लो। पहला कॉलम डेट का है, दूसरा कॉलम पर्टिकुलर, तीसरा कॉलम एल एफ, फिर डेबिट और क्रेडिट, और ये किसका कॉलम बेटा? अमाउंट का, डेबिट अमाउंट और क्रेडिट अमाउंट। ठीक है भाई, ये JOURNAL ENTRY के कॉलम है। चलो इसमें परेशानी तो हटा दिया भाई हमने। चलो जी, और फिर क्या होगा? ड्यू डेट यानी कि 4 अप्रैल को पैसा मिल जाएगा। जब 4 अप्रैल को पैसा मिलेगा तो JOURNAL ENTRY क्या होगी बेटा? पैसा मिलेगा कि देगा? ये तो पैसा देगा, इसके पास से पैसा जाएगा। ये कहेगा मेरा बीपी वापस आ गया, बीपी अकाउंट डेबिट जो आता है वो डेबिट है ना। ड्यू डेट पर क्या होगा? इसका बिल वापस आ जाएगा और ये पैसे का भुगतान कर देगा। जब बिल वापस आएगा तो बीपी अकाउंट डेबिट बीपी आ गया, और क्या गया इसके पास से? इसके पास से चला जाएगा भाई कैश टू कैश अकाउंट। और ये रही बेटा इसकी JOURNAL ENTRY, BP account debit, BP आ गया और कैश उसके पास से चला गया, बीपी आ गया और कैश उसके पास से चला गया।
तो ये तीन JOURNAL ENTRY बेटा कौन करेगा? बी करेगा। तो बी की पुस्तकों में भी तीन JOURNAL ENTRY होगी, एक सामान खरीदने की, एक सामान को खरीदने की JOURNAL ENTRY। जब सामान खरीद लेगा तो क्या करेगा बेटा, वो बिल देगा। दूसरी JOURNAL ENTRY बीपी देने की, बिल पेबल देने की। याद रखना इसकी बुक में बीपी लिखना है और ए की पुस्तकों में बीआर लिखना है। तीसरी JOURNAL ENTRY भुगतान करने की, भुगतान करने की। तो तीन JOURNAL ENTRY आपको करनी होगी, पहले सामान खरीदा, फिर बीपी दिया, फिर भुगतान किया। अब कुछ बच्चे कहते हैं कि सर इसमें एक लिखा जाता है, इसे हम क्या बोलते हैं बेटा, नरेशन। तो उसमें कुछ भी नहीं करना, बस बताना है हमने JOURNAL ENTRY क्या बनाई। आप यहां पर क्या लिख दो बेटा, पहले JOURNAL ENTRY हमने क्या की, खरीदने की, तो लिख दोगे B E I N G, एक बीइंग लगाओ और लिख दो गुड्स परचेज। पहले JOURNAL ENTRY हमने क्या किया, गुड्स खरीदे हैं। दूसरी में पहले बीइंग करके लिखोगे बीइंग, बीइंग इसके बेटा नंबर तो नहीं होते लेकिन फिर भी लिख जरूर देना, being BP given to A, BP A को दिया बेटा, जो भी बनाकर लिखना चाहो लिख देना, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। और थर्ड बीइंग पेमेंट मेड, आप जो चाहो वो लिख सकते हो, बस बीइंग आगे लिख देना, बाकी हल्का सा बनाकर लिख देना बेटा, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। बच्चे सोचते हैं गलत हो जाएगा, कुछ भी लिख देना, बस बता देना कि पहली में हमने खरीदा है, दूसरी में हमने बिल दिया है और तीसरी में हमने उसका क्या किया बेटा, पेमेंट किया है। तो इस तरह से तीन हमारे पास क्या होगी बेटा, ये JOURNAL ENTRY हो गई। कौन कौन सी तीन JOURNAL ENTRY बेटा, पहली ए की पुस्तकों में भी तीन JOURNAL ENTRY और बी की पुस्तकों में भी तीन JOURNAL ENTRY। कोई भी क्वेश्चन आ जाए, साधारण क्वेश्चन में यही JOURNAL ENTRY बनती है। कोई भी क्वेश्चन कैसे, क्वेश्चन आएगा कैसे बेटा, देखो क्वेश्चन ऐसे ही आएगा, ऐसा लिखा होगा एक जनवरी को, मैं एक छोटा सा क्वेश्चन लिख रहा हूं फिर इसका सॉल्यूशन करा रहा हूं बेटा, और आपका एक स्टार्टिंग वाला पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। एक जनवरी को, एक जनवरी को राजा ने मोहन को दस हजार रुपए का सामान बेचा तथा, मैं थोड़ा शॉर्ट में लिख रहा हूं बेटा, बी ने, सॉरी बी का मतलब मोहन ने, मैं बेटा शॉर्ट में लिख रहा हूं, बीपी स्वीकार किया तथा ए को लौटा दिया। तीन माह का, माह का बीपी स्वीकार किया तथा ए को लौटा दिया। देय तिथि पर, आप भी चाहे कॉपी में लिख लो बेटा, देय तिथि पर मोहन ने बीपी का भुगतान कर दिया। इस तरह से क्वेश्चन लिखा होगा बेटा। एक जनवरी को राजा ने मोहन से दस हजार रुपए का सामान, राजा ने मोहन को, राजा ने मोहन को दस हजार रुपए का सामान बेचा तथा मोहन ने तीन माह का बीपी स्वीकार किया तथा ए को, ए का मतलब राजा को लौटा दिया भाई, सॉरी राजा को लौटा दिया है ना, ए कौन है यहां पर, राजा, तथा राजा को लौटा दिया। देय तिथि पर मोहन ने बीपी का भुगतान कर दिया। देय तिथि पर क्या बेटा, मोहन ने उसका भुगतान कर दिया। अब लिखा होगा ए तथा बी दोनों की पुस्तकों में रोज नामचा बनाए या ए तथा बी दोनों की पुस्तकों में JOURNAL ENTRY बनाए। तो भाई JOURNAL ENTRY क्या बनेगी, इसमें क्या-क्या घटनाएं घटी, इसमें क्या-क्या घटनाएं घटी, ये तो घटनाएं घटी, पहले सामान बेचा, फिर उसके बदले बिल आया और उसके बाद क्या हुआ बेटा, बिल का पेमेंट हो गया। तो आप किस किस की पुस्तकों में JOURNAL ENTRY बनाओगे भाई? सर हम दो के यहां पे बनाएंगे, हम बनाएंगे, मैं इंग्लिश में लिख दूं बेटा, in the book of Raja. एक तो राजा की बुकों में बनाओगे, राजा की पुस्तकों में बनाओगे और एक मोहन की पुस्तकों में बनाएंगे। पहले राजा की पुस्तकों में बना ले भाई, हाँ जी सर बना लो। राजा की पुस्तकों में बना ले JOURNAL ENTRY, बिल्कुल सर बनाओ, मैं तुम्हारा खुद ही आंसर दे रहा हूं बेटा। देखो राजा की पुस्तक में क्या क्या JOURNAL ENTRY बनेगी। सामान कब बेचा था, एक जनवरी को। एक जनवरी को राजा ने सामान बेचा, किसे बेचा, मोहन को। जब सामान बेचते हैं JOURNAL ENTRY क्या बनती है, मेरे साथ साथ मन मन में बनाओ। मोहन को बेचा ना बेटा, तो Mohan debit, Mohan to sales, पहली JOURNAL ENTRY, Mohan to sales. Mohan को सामान बेचा, कितने का सामान बेचा, दस हजार रुपए का। लो भैया पहली JOURNAL ENTRY। फिर एक जनवरी को ही बिल आ जाएगा, मोहन को सामान बेचा, बिल आ गया। बिल आने की एंट्री क्या होती है, B R account debit, bill आया है। किससे बिल आया बेटा ये, टू, किससे आया जरा बिल बताओ, मोहन से आया है ना। ये किसकी बुकों में हम बनाए, राजा की बुकों में बनाए, बेचने वाला। बेचने वाला कभी भी अपना नाम नहीं लिखेगा। मोहन को सामान बेचा, फिर बी आर आया बेटा, किसके पास से आया, मोहन के पास से आया है, टू में मोहन। कितने का बिल आया होगा, दस हजार का सामान बेचा तो दस हजार का बिल आया होगा। हाँ जी सर आ गया। अब तीन महीने का बिल था, एक जनवरी में तीन महीने जोड़ो, फरवरी मार्च अप्रैल प्लस तीन दिन, तो चार अप्रैल को क्या हो जाएगा भाई? पेमेंट मिल जाएगा। चार अप्रैल को क्या मिल जाएगा मेरे बच्चे? पेमेंट मिल जाएगा। पेमेंट मिलने की एंट्री क्या होती है? कैश आ गया, कैश अकाउंट डेबिट। और जानते हो कुछ बच्चे क्या लिख देंगे? कैश टू मोहन, मोहन से नहीं आया, बिल के बदले आया, कैश टू में बी आर। क्या लिखोगे बेटा? Cash account debit to B R. क्या लिखोगे भाई? Cash account debit to B R. कितना पेमेंट आया? दस हजार तो अमाउंट दिख नहीं रहा होगा आपको, फिलहाल मैं दस हजार लिख रहा हूं बेटा। Cash account debit to B R दस हजार। कैश आया, बिल गया। कैश टू मोहन नहीं लिखना, गलती क्या करोगे आप? कैश टू मोहन लिख दोगे, कैश टू बी आर। पहले सामान बेचा, फिर बदले में बिल आया, अब बिल गया और कैश आ गया। In the book of Raja, बेचने वालों की पुस्तकों में JOURNAL ENTRY बन गई, बेचने वालों की पुस्तकों में। अब खरीदने वालों की पुस्तकों में बनाएंगे। खरीदने वाला कौन है बेटा? खरीदने वाला यहां पर मोहन। मैं लिख देता हूं बेटा मोहन की पुस्तकों में क्या लिखेंगे? In the book of Mohan, Mohan की पुस्तकों में। सॉरी एक में एक्स्ट्रा लग गया। JOURNAL ENTRY का फॉर्मेट वही है। बताओ क्या क्या बनाएगा ये भी। पहली JOURNAL ENTRY बताओ मोहन ने क्या किया? सामान खरीदा। खरीदने की एंट्री क्या होती है भाई? परचेज अकाउंट डेबिट। किससे खरीदा बेटा मोहन ने? मोहन ने खरीदा राजा से। तो मोहन अपने बुक में किसका नाम लिखेगा? राजा का। Purchase account debit to Raja. Raja से दस हजार रुपए का सामान खरीदा एक जनवरी को, एक जनवरी को। खरीदने के बाद क्या होगा बेटा? खरीदने के बाद क्या होगा? खरीदने के बाद क्या होगा? एक जनवरी को ही दूसरी JOURNAL ENTRY क्या बनाएंगे? दूसरी JOURNAL ENTRY बनाएंगे भाई बी आर दिया, किसे दिया? राजा को। इस बार राजा डेबिट करेंगे, पहले राजा से खरीदा अब राजा को दिया, तो राजा डेबिट क्या दिया राजा को? Bill payable, Raja to BP account. कितने का बिल दिया होगा भाई? दस हजार रुपए का। ये इसकी हुई कॉमन JOURNAL ENTRY। तीसरी क्या बनाओगे? तीसरी क्या बनाओगे बेटा? चार अप्रैल को, चार अप्रैल को बीपी वापस आ जाएगा, बीपी अकाउंट डेबिट, और क्या चला जाएगा बेटा इसके पास से? Cash. BP account debit to cash account दस हजार, दस हजार। अब बताओ बेटा, अब बताओ सीखे कि नहीं सीखे? क्या कॉमन JOURNAL ENTRY करना सीखे नहीं सीखे बेटा BILL OF EXCHANGE की? सभी बच्चे बिल्कुल करेक्ट एंट्री बना रहे हैं बेटा, श्लोक की भी सही है, राजा राजन चौहान की भी सही है, ठीक है। ए एस डांस सर, इसकी पहली JOURNAL ENTRY होगी कब? Purchase account debit to Raja, बिल्कुल सही है बेटा। श्लोक का भी सही है, राजन का भी सही है। तो वेरी गुड मेरे बच्चों, आप सभी ने बिल्कुल करेक्ट करेक्ट JOURNAL ENTRY बताई। और आज हमने BILL OF EXCHANGE की जो बेसिक वाली JOURNAL ENTRY होती है वो हमने कुछ सीख ली। और बताओ कितने बच्चों को JOURNAL ENTRY करनी आई, कितनों को नहीं आई, जल्दी बताओ बेटा। यस और नो, आई के नहीं आई बेटा JOURNAL ENTRY करनी? इस चैप्टर की JOURNAL ENTRY आई कि नहीं आई बेटा, जल्दी बताओ भाई, आई के नहीं आई भाई? सर बिल्कुल आगे बेटा, चलो भाई बहुत बढ़िया। तो आज हमने JOURNAL ENTRY सीखी है कॉमन वाली, कल थोड़ा सा और सीखेंगे, परसों थोड़ा सा और सीखेंगे। चैप्टर थोड़ा लेंथी है, थोड़ा टाइम लगेगा। देखो बेटा दिक्कत होती क्या है, मैं आपको फिर से बताता हूँ। जैसे मैं दो तीन क्लास ले लेता हूँ उसके तुरंत बाद आप कहते हो कि सर बहुत दिन हो गए, नया चैप्टर करा दो। जब आप बोर हो जाते हो, नया चैप्टर कराने के लिए बोलते हो, हम नया चैप्टर करा देते हैं। फिर आप मैसेज करते हो सर पुराने चैप्टर का ये टॉपिक रह गया, भाई ऐसा मत किया करो। चलो खैर छोड़ो जो भी था। तो ईरम खान समझ में आया, सुशील मिश्रा समझ में आया, राजन को समझ में आया, श्लोक को समझ में आया, तो सभी बच्चों को लगभग लगभग समझ में आ गया। सर बिल्कुल अच्छे से समझ आ गया। चलो भाई मेरे बच्चे, तो आज की क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं इसी के बाद। और एक आपसे रिक्वेस्ट है, एक तो सब बच्चे अपने जानने वाले बच्चों से चैनल को सब्सक्राइब कराओ, दूसरा जब ये वीडियो बंद हो जाएगी उसके बाद भी थोड़ा सा कमेंट कर दिया करो, है ना, ये तो लाइव वाले कमेंट चले जाते हैं। चलिए बेटा कोई बात नहीं, लेकिन हाँ अपने क्लास के जितने भी आपकी क्लास में बच्चे हैं सब क्लास को हमारे चैनल का नाम बताओ। आप ये मत सोचा उन्हें बता देंगे तो हमारी पढ़ाई कम होगी या हमारे नंबर उनसे कम रह जाएँगे। ठीक है भाई, ज्ञान तो बांटने से बढ़ता है, तो अपनी क्लास में भी बांटो, सबको बताओ। हमारे मोहित सर हैं, बहुत बढ़िया पढ़ाते हैं। ठीक है भाई, चलिएगा। तो इतनी ही रिक्वेस्ट के साथ अपनी इस क्लास को खत्म करते हैं। जय हिंद, जय भारत, अपना ध्यान रखना बेटा।